जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग zomato कंपनी के बारे में बात करेंगे। पिछले साल जब इस कंपनी का आईपीओ आया था तो एक ज़बरदस्त लिस्टिंग गेन देखने को मिला था और ज़बरदस्त लिस्टिंग गेन देने के बाद कुछ समय तक यह कंपनी अपने निवेशकों को मोटी कमाई कराती रही, लेकिन अब इसके शेयर प्राइस में डाउन ट्रेंड शुरू हुआ है और इसमें लोअर सर्किट भी लग चुका है। ऐसे में इसके जो निवेशक हैं, जो शेयर होल्डर हैं, काफ़ी घबराए हुए हैं कि अब उन्हें आगे क्या करना चाहिए। तो इस वीडियो में हम लोग इस कंपनी का एक शॉर्ट एनालिसिस करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि फ्यूचर में इस कंपनी के क्या ग्रोथ हैं और आगे हमें क्या करना चाहिए। वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, पूरा देखिएगा। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, zomato जो कंपनी है ऑनलाइन फूड डिलीवरी प्लेटफॉर्म है, यह ऑनलाइन खाना डिलीवर करने का काम करती है। आपको पता है इसका मार्केट कैप है सत्तर हज़ार करोड़। जी, मार्केट कैप के लिहाज से कंपनी काफ़ी बड़ी है। इसका शेयर प्राइस है नवासी रुपये छः पैसा, जो कि अभी डाउन ट्रेंड में है। हाई लगा चुका है कंपनी एक सौ उनहत्तर रुपये का, अर्थात कंपनी का शेयर प्राइस अधिकतम अब तक यहाँ तक आया है, जो पिछले साल नवंबर में आया था, अर्थात नवंबर में अपने ऑल टाइम हाई को टच किया था। पिछले साल जब इस कंपनी का आईपीओ आया था उस समय इस कंपनी का शेयर प्राइस छिहत्तर रुपये था और छिहत्तर रुपये से बढ़ बढ़कर यह इसका शेयर प्राइस एक सौ उनहत्तर रुपये के आसपास आया था, जो इसका ऑल टाइम हाई है। और इसके बाद से इसमें जो डाउन ट्रेंड शुरू हुआ तो वो अब तक जारी है और इसमें नवासी रुपये के आसपास आप देखेंगे लोअर सर्किट भी लग चुका है। तो अब यह सवाल उठता है मन में कि जब इसमें लोअर सर्किट लग चुका है, इसका शेयर प्राइस लगातार नीचे जा रहा है, तो शेयर प्राइस कहाँ तक नीचे जा सकता है? तो देखिए, इसका जो डाउन ट्रेंड टारगेट है छिहत्तर रुपये के आसपास है, जो एस थ्री लेवल है। और अगर अप ट्रेंड टारगेट की बात करें, अर्थात जब लोअर सर्किट ब्रेक होगा और इसका शेयर प्राइस ऊपर जाने लगेगा, तब कहाँ तक जाएगा? तब संतानवे रुपया सत्तर पैसा तक जाएगा। यह जो इसका शॉर्ट टर्म टारगेट है अप ट्रेंड में। यह तो हो गई मोटा मोटी बात। अब हम लोग इस कंपनी का एक फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं और जानने का प्रयास करते हैं कि वर्तमान में यह कंपनी कितना मजबूत है। आइए देखते हैं। देखिए, कंपनी के अभी क्वार्टर थ्री के नतीजे नहीं आए हैं, तो सिर्फ क्वार्टर वन और क्वार्टर टू के बेसिस पर हम लोग इसका फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे। कंपनी का रेवेन्यू क्वार्टर वन में 916 करोड़ का था, जो कि क्वार्टर टू में बढ़कर ग्यारह सौ छियासठ करोड़ का हो गया है, अर्थात रेवेन्यू बढ़ा है। लेकिन अगर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें, जिसे शुद्ध प्रॉफिट कहते हैं, वो देखिएगा तो आप माइनस में, अर्थात प्रॉफिट नहीं हुआ है, कंपनी को लॉस हुआ है। क्वार्टर वन में कंपनी को तीन सौ छप्पन करोड़ का लॉस हुआ था और क्वार्टर टू में कंपनी को चार सौ उनतीस करोड़ का लॉस हुआ है, अर्थात लॉस बढ़ा है। और अगर अर्निंग पर शेयर की बात करें तो कंपनी को क्वार्टर वन में माइनस पॉइंट पाँच छः था अर्निंग पर शेयर, जो कि क्वार्टर टू में और कम होकर माइनस पॉइंट पाँच नौ हो गया, अर्थात अर्निंग पर शेयर भी नहीं बढ़ा है। अगर होल्डिंग्स पैटर्न की बात करें तो इसमें आप देखेंगे प्रमोटर्स के पास कुछ होल्डिंग नहीं, एकदम जीरो होल्डिंग है। पब्लिक के पास चौरासी पॉइंट तीन दो परसेंट का हिस्सेदारी है और अदर्स के पास, जिसमें F I I, D I I वगैरह आते हैं, उनके पास पंद्रह पॉइंट छः आठ प्रतिशत की हिस्सेदारी है। होना यह चाहिए था कि zomato जैसी कंपनी में कम से कम प्रमोटर्स के पास पैंतीस, चालीस, पैंतालीस परसेंट हिस्सेदारी होनी चाहिए थी और किसी भी कंपनी में प्रमोटर्स के पास पैंतालीस पचास परसेंट तो हिस्सेदारी होनी ही चाहिए, जो कि मैक्सिमम बढ़िया कंपनी में होता है। लेकिन zomato कंपनी इस मामले में भी निगेटिव है। इसके अलावा और क्या क्या निगेटिव पॉइंट है zomato कंपनी में, तो आप देखेंगे कंपनी अभी भी ए एस एम लिस्ट में है, अर्थात सेबी इसको जांच करने के लिए एस एम लिस्ट में डाला हुआ है। इसका पी रेशियो निगेटिव में है, यह सबसे निगेटिव पॉइंट है, क्योंकि किसी भी कंपनी का पी रेशियो माइनस में नहीं होना चाहिए, कम से कम zomato जैसे कंपनी का तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए। लेकिन आप देखेंगे zomato का जो पीई रेशियो माइनस चौरासी पॉइंट एक पाँच है। ऐसे में जो नए लोग इस कंपनी के शेयर को बाई करना चाहते हैं वो तो सावधानी हो जाइए, लेकिन जिनके पास इस कंपनी के शेयर्स हैं वो पूछेंगे कि क्या इस कंपनी में हर एक चीज़ निगेटिव है या कुछ अच्छी चीज़ें भी है, तो मैं कहूँगा बिल्कुल अच्छी चीज़ हैं, उस पर बात करते हैं। देखिए, कंपनी के पास रिजर्व है पंद्रह हज़ार सात सौ अड़तीस करोड़ रुपया, अर्थात कंपनी के पास इतना रुपये कैश हैं और डेप्ट यानी कि कर्जा है सिर्फ नाम मात्र का एक सौ चौदह करोड़ रुपया। तो कंपनी के पास जब पंद्रह हज़ार सात सौ अड़तीस करोड़ रुपए का कैश है तो कंपनी जब चाहे अपने कर्जे को रिड्यूस कर सकती है। इसके अलावा कंपनी के पास असेट जो है अभी लायबिलिटीज से अधिक है, अर्थात कंपनी के पास जो संपत्ति है और जो उधार लौटाना है उससे अधिक संपत्ति अभी है। इसके अलावा zomato कंपनी के पास लॉन्ग टर्म विजन है। zomato कंपनी के पास एक फ्यूचर प्लान है और zomato कंपनी उस पर काम भी कर रही है। तो आपने देखा कंपनी के फंडामेंटल वर्तमान में उतने स्ट्रॉन्ग नहीं है, तो अगर जिस व्यक्ति के पास इस कंपनी के शेयर हैं उनके लिए मेरा सजेशन है कि उसको होल्ड कीजिए। फ्यूचर में कंपनी काफ़ी ग्रोथ करेगी क्योंकि इसके पास पोटेंशियल है और जिस क्षेत्र की यह कंपनी है उस क्षेत्र में अग्रणी कंपनी है। आने वाले समय में इसका भी डिमांड बढ़ने वाला है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर मन में कोई सवाल है या आप कुछ और जानना चाहते हैं तो कमेंट करके जरूर पूछिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।